नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सुरक्षा में फिर एक बार बड़ी चूक हुई। नीतीश कुमार मॉर्निंग वॉक के लिए निकले थे। उसी समय बाइकर्स गैंग के दो सदस्य सीएम का सुरक्षा घेरा तोड़कर घुस गए। सीएम बाइक से टकराने से बचे। उन्होंने बचने के लिए फुटपाथ की ओर दौड़ लगा दी। नीतीश कुमार सुबह अपने एक अणे मार्ग स्थित आवास से सात सर्कुलर रोड की ओर मॉर्निंग वॉक पर निकले थे। सुबह करीब छह बजकर पैंतालीस मिनट पर तेज रफ्तार से बाइकर्स बेतरतीब तरीके से मुख्यमंत्री के सुरक्षा घेरे में घुस गए। वे सीएम को कट मारते हुए निकल गए। इस दौरान नीतीश कुमार बचने के लिए फुटपाथ की ओर दौड़े। बताया जा रहा है कि सीएम नहीं हटते तो बड़ा हादसा हो सकता था। यह घटना सर्कुलर रोड के पास हुई, जहां कई वीआईपी रहते हैं। राजद सुप्रीमो की पत्नी और बिहार की पूर्व सीएम राबड़ी देवी का आवास भी यही है। घटना के बाद सुरक्षाकर्मी एक्टिव हो गए। एक ही बाइक पर दो लोग सवार थे। दोनों बाइकर्स को हिरासत में ले लिया गया है। पटना एसएसपी सहित कई पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं। बाइकर से पूछताछ हो रही है। बाइक का number B R zero one D K seven one four eight है। यह किसी हिमांशु कुमार के नाम पर रजिस्टर्ड है। पुलिस ने बैरिकेड्स लगाकर सात सर्कुलर रोड को बंद कर चेकिंग भी की है। यह पहली बार नहीं है जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सुरक्षा में चूक हुई है। एक साल पहले पटना के बख्तियारपुर में एक कार्यक्रम के दौरान युवक ने पीछे से आकर सीएम को मुक्का जड़ दिया था। वहीं एक कार्यक्रम में जाते समय पटाखे फोड़े गए थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।